बुलबैक्स में आपका स्वागत है। दोस्तों, जैसे कि कल मैंने आपको यहाँ पर सपोर्ट, रेजिस्टेंस सब कुछ बताया था, वैसे ही सेम टू सेम आज मार्केट में हुआ है। मैंने कल बोला था हैमर बनी हुई है निफ्टी फिफ्टी के अंदर, तो यहाँ पे मैंने निफ्टी फिफ्टी का पंद्रह मिनट के ऊपर चार्ट ओपन किया है। तो मार्केट ने थर्टी से फोर्टी पॉइंट के आसपास गैप डाउन ओपनिंग की, उसके बाद थोड़ी बहुत मार्केट में डीप देखने को मिली ओपनिंग में। उसके बाद दोस्तों मार्केट ने ब्रेकआउट ले लिया करीब करीब दस बजे के आसपास। तो यहाँ से ब्रेकआउट जो हुआ है मार्केट का, उसके बाद मार्केट ने वापस अप ट्रेंड पकड़ा था, कंटिन्यू जो अप ट्रेंड चला। तो दोस्तों मार्केट का अप ट्रेंड चला, जो कल की ये जो क्लोज कैंडल थी बराबर उसके रेजिस्टेंस पे चला है यहाँ तक। तो दोस्तों यहाँ से फिर मार्केट ने वापस फॉल देखने को मिला। और दोस्तों वापस जो हमारा कल का जो सपोर्ट मैंने शो किया था ये हैमर के नीचे का, वहाँ पे टच किया जो दो बजे के आसपास। और उसके बाद दो बजे के बाद बहुत बढ़िया रैली देखने को मिली मार्केट में, जो कंटिन्यू अप ट्रेंड में चली है। और दोस्तों मार्केट ने क्लोजिंग दी है बावन वीक हाई जो निफ्टी फिफ्टी ने। तो दोस्तों कल क्या होगा तो चलिए देखते हैं, मैं आपको बता देता हूँ, आपका टाइम वेस्ट ना हो इसलिए मैं अच्छे से शॉर्ट में बताता हूँ, तो आप देखिएगा और समझिएगा। अगर कल के मार्केट में, मार्केट आज के ग्लोबल मार्केट में आपको तेजी देखने को मिलती है तो Banknifty और निफ्टी फिफ्टी के अंदर अच्छी रैली देखने को मिलेगी कल। अगर कल का मार्केट दो सौ पचास जो बाईस हज़ार दो सौ पचास के ऊपर ओपन होता है तो दोस्तों यहाँ से आपको बाउंस बैक बावन वीक हाई देखने को मिलेगा और मार्केट ट्रेड अप में जाएगा। और दोस्तों अगर मार्केट में कल डाउन ट्रेंड बना और दोस्तों एक बाईस हज़ार एक सौ अस्सी का जो लेवल जो मैंने यहाँ पर ड्रॉ किया है वो अगर तोड़ा मार्केट ने, अगर मार्केट डाउन आता है तो दोस्तों यहाँ पर फॉल देखने को मिलेगा। जो पहला हमारा जो सपोर्ट रहेगा वो है बाईस हज़ार सौ का और दोस्तों दूसरा सपोर्ट रहेगा बाईस हज़ार पचास के आसपास का। अब देखते हैं चलो Banknifty की ओर। तो दोस्तों सेम टू सेम कल के जो हमारे यहाँ पर सपोर्ट दौरे हुए, रेजिस्टेंस जो है सेम टू सेम वहीं पे ही सब कुछ गेम पूरा हुआ है। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने आपको कल बोला था कि जो मार्केट अगर ओपन होता है गैप डाउन, तो कल जैसे कि क्लोजिंग यहाँ पे मार्केट की हुई थी मॉर्निंग स्टार के बाद छोटी सी हैमर तो निफ्टी फिफ्टी में बनी हुई थी, बट यहाँ पे Banknifty में ऐसे ही छोटा मॉर्निंग स्टार बन गया था। उसके बाद मार्केट ओपन हुआ डाउन ट्रेंड में, डाउन ट्रेंड में ओपन हुआ, थोड़ा बहुत Banknifty डाउन में गया, सीधे साढ़े नौ बजे से Banknifty ने ब्रेकआउट पकड़ा। तो उसके बाद कंटिन्यू Banknifty के अंदर ब्रेकआउट देखने को मिला। और Banknifty का जो आज सपोर्ट जोन रहा है तो मैं आपको बता देता हूँ, आज का जो मेन सपोर्ट जोन है छियालीस हज़ार आठ सौ के आसपास का था। वहाँ से वापस दो बजे Banknifty ने रिवर्सल लिया था, जो डाउन ट्रेंड हुआ था एक बज के तीस मिनट के आसपास से। और दोस्तों Banknifty की जो क्लोजिंग है वो सैंतालीस हज़ार एक सौ पचास के आसपास क्लोज हुई है। अगर दोस्तों कल के मार्केट के अंदर सैंतालीस हज़ार एक सौ पचास का Banknifty लेवल क्रॉस आउट करता है तो आपको इसके अंदर अच्छी तेजी देखने को मिलेगी। मैक्सिमम अगर आपको देखो तो सैंतालीस हज़ार चार सौ या सैंतालीस हज़ार छः सौ के आसपास के लेवल्स भी देखने को मिल सकते हैं। अगर गैप डाउन ओपनिंग होती है तो दोस्तों Banknifty में आपको बहुत बड़ा फॉल देखने को मिल सकता है। शायद ये दोनों जो सपोर्ट मैंने दौड़े हुए हैं छियालीस हज़ार आठ सौ और छियालीस हज़ार छः सौ, अगर वो अगर मार्केट डाउन ट्रेंड में सपोर्ट तोड़ता है तो आपको बहुत ज़्यादा फॉल देखने को मिल सकता है मार्केट के अंदर। दोस्तों आज हमने इस हैमर से एक ट्रेड भी एग्जीक्यूट किया था। यहाँ पे एक हैमर शो हुई थी तो उसके बाद मैंने 900 क्वांटिटी एग्जीक्यूट की थी Banknifty के अंदर। सैंतालीस हज़ार का कॉल लिया था जिसमें मैंने चौदह हज़ार के आसपास का प्रॉफिट बुक किया है, जिसकी मैंने ऑलरेडी वीडियो बना के रखी है यूट्यूब में, आप जाके चेक कर सकते हैं। आई बटन में मिल जाएगी, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी।
दोस्तों से आपको अगर शेयर मार्केट में Trading करना सीखना है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। शेयर मार्केट में Trading करने से आपका पैसा बनेगा, बट पहले सीखना पड़ेगा, पेशेंस रखना पड़ेगा, क्योंकि दोस्तों ये मार्केट है, यहाँ पे पट-, उटक पटक होती रहती है, बराबर है। तो दोस्तों सीखिए, समझिए और अच्छे से इन्वेस्टमेंट कीजिए। हम यहाँ पे mutual fund, stocks and, uh, trading की एनालिसिस करके आपको समझाते रहेंगे और आप सीखते रहो और इन्वेस्टमेंट करते रहो। जय हिंद।